हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा crispy tasty aalu ka nashta जो कि सिर्फ 15 मिनट में बन करके तैयार होगा। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनको तो ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा। शाम के स्नैक्स में भी आप इसको बना सकते हो। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है, तो इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे देखिए आलू मैंने लिए हैं, आलू को बॉईल करना है, फिर उसको ठंडा होने देना है और उसको भी मैश करना है। जैसे हम गेहूं का आटा प्रिपेयर करते हैं सेम उसी तरीके से हम हाथों की हेल्प से अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। और जब ये अच्छे से मैश हो जाएगा तो देखिए अभी हम ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे। ड्राई स्पाइसेस में मैंने यहाँ पे रेड चिली फ्लेक्स ऐड किए हैं। रेड चिली फ्लेक्स की जगह पर आप Red chilli powder भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे मैंने Origano ऐड किया है जो पिज़्ज़ा में हम यूज़ करते हैं, वो एक चम्मच ऐड किया है छोटा। उसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और इसके बाद हम लोग इसमें cornflour ऐड करेंगे ताकि ये बहुत ज़्यादा crispy बन जाए। अगर आप चाहो तो इसमें राइस फ्लावर भी ऐड कर सकते हो। तो तीन चम्मच मैंने यहाँ पे cornflour का ऐड किया है। अभी हाथों से हम लोग इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो भी cornflour स्पाइसेस हमने ऐड किए थे वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। अभी हम इसको थोड़ी देर के लिए सेट होने देंगे और थोड़ी देर के बाद हम इसके एक बॉल्स बना करके प्रिपेयर कर लेंगे। आप चाहो तो किसी भी शेप में इसको प्रिपेयर कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के बॉल्स बना करके प्रिपेयर कर लिए हैं और तकरीबन यहाँ पे 29 बॉल्स बन के मेरे तैयार हो गए थे। अगर मैं इसको मीडियम साइज़ का एकदम ही छोटा रखती तो तकरीबन 50 तो बॉल यहाँ पे बन करके तैयार हो जाते। और देखिए अभी हम कढ़ाई में oil गरम कर लेंगे। हाई फ्लेम पे मैंने oil को गरम कर लिया था और जब हम बॉल्स को इसमें ऐड करेंगे तो oil का टेम्परेचर नॉर्मल होना चाहिए, मतलब मीडियम होना चाहिए, क्योंकि अगर हाई फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे तो थोड़े ये जल भी सकते हैं। तो ब्राउनिश कलर आने के लिए ये ज़रूरी है कि हम इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करें। अभी देखिए धीरे धीरे अलटते पलटते हुए मैंने इसको अच्छे से crispy होने तक फ्राई किया है। जब ये अच्छे से crispy हो गए तो मैंने टिश्यू पेपर लिया है। टिश्यू पेपर पे इसको हम लोग निकाल लेंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा oil होगा वो टिश्यू पेपर पे आ जाएगा और ज़्यादा ऑयली भी नहीं होगा, फिर थोड़ा सा हेल्दी भी हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसी तरीके से मैंने सारे जो बॉल्स थे वो बना करके तैयार कर लिए हैं। सेम इसी तरीके से अभी हम लोग जो दूसरा बैच था उसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे जो दूसरा बैच था वो भी हमारा अच्छे से फ्राई हो जाएगा। देखिए यहाँ पे वो भी अच्छे से फ्राई हो गया है और हमारे crispy रोल potato के बन करके तैयार हो गए हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। आप इसको टोमेटो केचप के साथ भी खा सकते हो, ये बहुत ज़्यादा tasty लगते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं, तो इसको ट्राई ज़रूर कीजिए।